लंबा कंटेंट नहीं देख पाते तो कोई बात नहीं, BeyourbestClips पे आप सब डिफरेंट पार्ट्स में बिंज वॉच कर पाओगे। skincare routine बनाना कैसे है, अब याद रखो कि मैं एक जेनेरिक रूटीन बताने वाला हूं oily skin के लिए, लेकिन आपकी स्किन भी किसी सीजन में ऑयली, किसी सीजन में नॉन ऑयली हो सकती है। बट एनीवे, जैसे मैं हमेशा आपको बताता हूं कि skincare routine के बेसिक वाले तीन स्टेप हैं। एक जिसमें आप साफ करते हो, दूसरा जिसमें आप कुछ ट्रीट करते हो, और तीसरा आप प्रोटेक्ट करते हो। तो क्लीन करने के लिए ज्यादा oily skin में आप जेंटल क्लेंजर नहीं यूज कर सकते, आपको यूज करना चाहिए थोड़ा सा जबरदस्त वाला क्लेंजर, एक कोई फोमिंग क्लेंजर यूज कर सकते हो आप, क्योंकि वो थोड़े से ज्यादा अच्छे होते हैं आपकी फेस से ऑयल साफ करने में। और अगर आपकी ज्यादा oily skin है तो आपके फेस वॉश में डेफिनेटली salicylic acid होना ही चाहिए। अब उसकी परसेंटेज 0.5% ही रखना अगर आपकी oily skin है, लेकिन अगर आपकी oily skin के साथ बहुत ज्यादा एक्ने है तो आप ज्यादा बढ़ाने की सोच सकते हो परसेंटेज। ये बहुत सारे ब्रांड्स के आते हैं, जितने अच्छे वाले हैं और मैंने ट्राई करे हुए हैं, सब नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्ड होंगे। दूसरा स्टेप है ट्रीट करना। अब ट्रीट करने के लिए मॉर्निंग में मैं बोलूंगा आप या तो नायसिनामाइड का सीरम यूज कर सकते हो या फिर एक टोनर भी यूज करना चाहो कर सकते हो आप ग्रीन टी वाला। इससे पूरे दिन आपका ऑयल प्रोडक्शन फेस पे कम रहेगा तो वो शाइनी इफेक्ट कम आएगा। और यही अगर आप रात को कर रहे हो तो आप रेटिनॉल वाली सीरम यूज कर सकते हो, जिसमें हमने एक प्रॉपर पूरा वीडियो बनाया हुआ है। लेकिन याद रखना रेटिनॉल सुबह सुबह मत लगाना, क्योंकि वो वो लगा के बाहर सन में जाना अच्छा नहीं होता। इनके भी सीरम्स और टोनर्स के सब लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वही वाले लेना, और कोई जो मैंने चेक नहीं करे हुए उनकी मैं गारंटी नहीं लेता। एंड नेक्स्ट स्टेप है आपको अपनी स्किन को प्रोटेक्ट करना है, तो रात को आप लगा सकते हो कोई हैवी सा मास्क, जैसे नाइट मास्क बहुत सारे आते हैं salicylic acid वाले या जेलिक एसिड वाले, या इवन नाइसिनामाइड वाले मास्क भी बहुत अच्छे काम करते हैं। मैं एक्चुअली समर्स में केमिस्ट एट प्ले वाला लगा रहा था। या फिर अगर आपकी बजट बिल्कुल नहीं है तो आप नॉर्मल एलोवेरा जेल भी लगा सकते हो, उसके अंदर हो सके तो थोड़ा सा नाइसिनामाइड की ड्रॉप्स डाल लेना। और यही दिन की बात करें तो आप मॉइस्चराइजर वाला स्टेप एक्चुअली पूरा स्किप कर सकते हो अगर आपकी बजट कम है, लेकिन sunscreen वाला स्टेप मत मिस करना। और sunscreen भी आपको मैट फिनिश वाली लेनी चाहिए, नहीं तो आपकी स्किन ना जनरली sunscreen से बहुत ज्यादा ऑयली लगती है, तो मैट फिनिश वाला लेना बहुत जरूरी है। या फिर आप कोई sunscreen जेल ले सकते हो। और इवन दो मुझे आज तक ऐसी कोई बजट में sunscreen नहीं मिली है जिसमें कोई एक्टिव इंग्रेडिएंट हो जैसे कि नायसिनामाइड, लेकिन अगर आपको मिल जाए तो आप वो लगा लेना। लेकिन जो मैंने यूज करी हुई है उन सबके लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में डाले हुए हैं, तो उन लिंक्स आप ले सकते हो। तो subscribe to BeyOurBest Clips and BeyOurBest main channel.